हेलो दोस्तो मैं हो रिषिप चार्जर आज के इस यूडियो में हम देखने वाले हैं बोर्ट रॉकर्स 255 प्रो प्लस वर्सस दा बोर्ट रॉकर्स 335 तो इन दोनों नेक्पैंट मेंसे कौन सा आपको खरीजना चाहिए उसका discussion करेंगे दोस्तों तो वीडियो को पूरा देख दोनों मॉडल का comparison हो रहा है कि अभी जो 255 प्रो प्लस रिसेंटली लॉंच किया आप देख सकते मैं पहना हुआ हूँ तो यह वाला 1499 पे अभी मिल रहा है अभी जो 335 है ठीक है यह थोड़ा सा पुराना मॉडल है नॉर्मली इसका प्राइस रहता है 1999 ठीक है बट अभी लिमिटेड टाइम डील आप देखेंगे तो 1,600 में मिलता है 1,599 मॉस्ट अभी कभी वह 1,999 हो जाता है फिर से 1,599 हो जाता है तो आराउंड कितना हो गया 100 रुपीज डिफरेंस हो गया तो बोट का ही दोनों नेक बैंड कुन सा खरीदना है तो चलिए उसका थोड़ा सा discussion करेंगे आपको बताऊंगा भी last में कुन सा आपको खरीदना चाहिए पहले तो आपको design बता देता हूं तो दोनों का price almost similar है design कुछ अलग है क्या तो यह हो गया हमारा 335 के boat rockers का अभी मैं दिखा हूं 255 pro plus यह मैं पहना हुआ भी हूं but as a photo में कैसे दिखने में लगता है pro plus भी दोनों में ही available है different different एक चीज जो physical overview में different मिलेगा वो है कि number one जो आपको microphone मिलता है वो 255 pro plus में microphone unit separate दिया है ठीक है आप देखेंगे this is the neckband and microphone unit separate है on the other hand जो 335 है उसमें neckband में इधर ही microphone आएगा that is the difference other thing physically अगर आप देखेंगे तो यह जो neckband part है that will be metallic and slightly better quality in the 335 इसमें तोड़ा सा मतला metallic नहीं है rubberish type है ठीक है so that will be the main difference अगर आप physical overview की बात करें battery again something जो company बहुत highlight करी है 40 hours playback मिलेगा इसमें 255 pro plus में and जो हमारा 335 है उसमें 30 hours के claim करती है company but actual अगर हम capacity देखें mh कितना mh का battery है तो हमारा जो 255 pro plus है उसमें आता है 300 mh का battery whereas जो हमारा 335 है उसमें आता है 150 mh का battery तो almost double battery आता है capacity है नया वाला में तो yes you will get better battery life in the 255 pro plus जो नया model है charging की बात करें तो दोनों में ही same claim करती है company की 10 minutes में 10 hours का आपको charge मिलेगा approximately रहता है यह but okay दोनों ही fast charge भी support करती है so that is also good thing दोनों ही type C मतलब type C वाला charging है so that is also good same अभी एक चीज जो फिर से अलग हो जाता है कि जो हमारा नया वाला है 255 pro plus इसमें Qualcomm का Qualcomm का APTX का support है ठीक है basically chipset का रहता है कि आप सुनते समय वो थोड़ा सा बेटर sound आता है on the other hand जो हमारा 335 है उसमें APTX HD का support है and APTX का भी support है तो दोनों का support है whereas 255 इसमें APTX का support है that is one minor difference I don't know in real life ही कितना मतलब करता है but yes on paper at least ये एक चीज अलग है दोनों में ही CVC noise cancellation मिलता है तो basically call के समय ये काम करेगा CVC noise cancellation but एक चीज में आपको बत्ता दूंगा दोस्तों कि क्योंकि उसका microphone इधर आपको मिलेगा इसका microphone इधर है मतलब more closer to the mouth तो इसका mic थोड़ा सा मतलब आप किससे बात करेंगे तो थोड़ा सा better आएगा sound quality just because the placement is better this placement is much closer आप देख सकेंगे आपके ऐसे करके जब बात करेंगे तो better sound आएगा वेरस इसमें there is no problem as such 335 is also good बट नया वाला model में यह करती है water resistant की rating बोले तो 255 pro plus में IPX7 rated है वेरस 335 में IPX5 minor difference yes it's an upgraded इसमें जादा better water resistance मिलता है drivers दोनों का driver same है क्या yes दोनों का 10 mm का drivers है दोस्तों sound quality की बात करें तो I don't think उता कुछ difference रहेगा क्योंकि at the end of the day company ने कुछ भी नया कुछ sound उद्दम अलग रहेगा नहीं दोनों में ही bass अच्छा मिलेगा and sound quality will be good sound quality में ज्यादा good difference होगा नहीं कि बहुत आग 10 mm driver सुन फिर जो मैं बोला दोनों में ही magnetic earbuds मिलता है again same dual pairing दोनों में ही support करता है dual pairing and voice assistant का भी support है charging time की बात करें again slight difference जो नया वाला है क्योंकि इसका battery ज्यादा बड़ा है इसका 60 minutes लगेगा वेरा जो 335 है उसका battery थोड़ा कम है तो 40 minutes चार्ज लगेगा full करने में 0-100% तो यही पूरा comparison था दोस्ता अभी main question पर आते हैं इन दोनों में आपको क्यों सा खरिजना चाहिए 100 रुपीज जादा देके 335 कि 100 रुपीज वचा के 255 प्रो प्लस तो मेरा suggestion रहेगा दोस्तों कि आप देखे features सबी features हम देख लिए अभी तो features को देखते हुए I would suggest कि आप 255 प्रो प्लस सी लीजिए क्योंकि आपका 100 रुपीज कम लग रहा है latest model है तो company ने ज्यादा अभी experience हो गया है पुरा लांच करके तो जो customers को चाहिए उसको ही रखा है तो battery बढ़ा दिया है तो battery capacity ज्यादा मिलेगा माइक भी पास कर दिया है तो आप बात करेंगे तो बिटर रहेगा आपका audio and overall sound quality is also good क्योंकि 10 mm drivers है bass भी अच्छा है मैंने इसका unboxing and review video भी बनाया अगर आप देखना चाहते है बाट अगर आप मुझे पूछे अभी go for the 255 pro plus it is a very good value for money option currently तो आप में मुझे बताए आपको कैसा लगाए video informative लगा की नहीं तो नो प्रोड़क्स का link description comment section में रहेगा दोस्तो वीडियो informative लगा तो एक लाइक ज़रूर कर देना चाल पर नहीं है तो subscribe करके bell icon में दबा दिजिए मुझे Instagram में follow कीजिए आज के लिए अधर दोस्तों फिर शक्रीव लगे तब तक के लिए बाइबाइबंस